नमस्कार दोस्तों फीड से स्वागत है आपको हमरे ने वीडियो में तो आज का वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों की राई या सरसों का क्वालिटी किस तरह हम चेक करते हैं गाइज कौन सा राय लो क्वैल्टी होता है दूस्तों कौन सा राय है क्वैल्टी हो आप देख पारेगे हां पर दूस्तों तिन-से-चार किंटल काला सरसो दोस्तों फिका हुआए धूप में सुखने के लिए आपको मता देगा है जगर आप तेर का बीनिस करते हैं घजे — तो अगर दोस्तों राई या सरसों में नमी है दोस्तो तो तेल बहुत कम आता है दो अगर नमी नहीं है तो ज्यादा मातरा में तो तेल अच्छा आता है तो अधों को आंगे जैसा कि आप देख क्वालिटी के बारे में बात करें क्वालिटी काफी अच्छी से कहा जा सकता है क्योंकि दाना इसका बोल्ड है तो तेल अच्छी मात्रा में आएगी और आपको बताना चाहेंगे दोस्तों की अगर पुरानी राय है दोस्तों तो ज्यादा तेल आता है गाज और नया राय में कमपल आता है गाध है अदूस्तों बताना चाहेंगे दूस्तों लूग क्वैल्टी है काली सर्सो कर दोसके सब्सक्न दोफों छूटव हुटा होता है और valt दॉस्तों रायी सर्सों लेते सब सब का इस तर लेने से नुक्सान होता है जिसमें परसेंटेजेश बहुत ज्यादा कम होता है घाइज और सिफ खल बनती है घ्स तेल बहुत कम मतनम निकलता है दो सब राहे लेना हमें लेंगे बीन बीधव देख तो कौलिटीं यह quality देखे गाई आप quality पे राय लेना चाहिए दूस्तों इसका दाना दूस्तों जैसे का देख पारेंगे बोल्ड क्वाल्टी है गाई यह बोल्ड क्वाल्टी का राय लेने ज़्याय में फाइदा होता है दूस्तों तेल का और यहाँ पे हम राय को सुखने के लिए रखेंगे जिसे मशीन में ढालके पेरेंगे इसके बाद लिए तो कितना गड़ा दोस्तों कटड़ा निकलता यह दोस्तों बोरा दिखे जमा करते हैं गाइज उसके बाद फिर हम इसे स्टाइब के दौर दौर सूप से फटक आते हैं यहां पर जैसा कि देख पारूंगाइज कितना घरदा होता है काफी ड़स्ट मेंटे होता दोस्तों तो इसे घाइज हम स् प्रम्स काइब प्रोफिट होती है दोस्तों आपको हम यहां भी वीक्स कालियो आपको!".